Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आप सभी का। आज देखिए इस सेशन में आपका Agriculture यानी कि कृषि जो दिया गया आपका टॉपिक सिलेबस में आप देखिए तो बहुत लोग इस पे थोड़ा सा चिंतित हैं कि Agriculture कहाँ से पढ़ना है। तो अभी समय नहीं है कि आप उतने डिटेल से पढ़िए, तो मैं इस पे जो Agriculture से जुड़ी हुई जो टॉपिक है उस पर महत्वपूर्ण जो प्रश्न है वो MCQ के MCQ के फॉर्म में आपके लिए लेकर मैं आया हूँ। आप इसको देखिए, बेशक आपको इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये काफ़ी प्रश्न जो इसमें दिए गए हैं वो उससे एग्जाम में आने की संभावना है। तो आइए एक एक करके देखते हैं। आपका इसमें से मोर देन फिफ्टी क्वेश्चन है इसमें, तो आप सेशन पे बने रहिए और एक बार देख लीजिए इसको। आप, आप जो भी Agriculture से जुड़ी हुई, कृषि से जुड़ी हुई जितने भी प्रश्न हैं, तो आइए इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए, अर्ली ब्लाइट किसकी बीमारी है? <clears throat> तो ध्यान रखिएगा ये आलू में होने वाला ये रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंचन किसकी एक किस्म है? तो ये है आपका बनाना का, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश किसकी किस्म है? <clears throat> तो ये जो है आपका मटर का है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, क्रिम्सन ग्लव और पूसा कंचन किसकी किस्में हैं? तो यह है आपका चुकंदर का, ध्यान रखिएगा, क्रिम्सन ग्लव और पूसा कंचन। नेक्स्ट है आपका, एक ही खेत में एक साथ दो या दो से अधिक फसलों को एक निश्चित पर, पैटर्न पे उगाने के रूप में जाना जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं मिश्रित फसल, यानी कि मिक्स क्रॉपिंग। नेक्स्ट है, देखिए क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, जलोढ़ मिट्टी की प्रकृति रेतीली दोमट से लेकर मिट्टी तक भिन्न होती है, वे आमतौर पर हैं, तो वो क्या है, पोटास से भरपूर और फास्फोरस में गरीब, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, चावल के विभिन्न किस्मों और उन किस्मों का उत्पादन करने वाले क्षेत्रों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे जो होगा आपका आंसर हो जाएगा आपका JHARKHAND, जो कि कला नाम की। और यहाँ पे इसके अलावा जो है केरल नवरा सही है, महाराष्ट्र अम्बे मोहर सही है और कर्नाटक कयाम्बे सही है, कयामे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर एट, कृषि की स्थिरता के बारे में है। तो देखिए यहाँ पे कि हम क्या उगाते हैं, जैव विविधता समृद्ध और प्रकृति के अनुकूल, ठीक है। ये कौन बढ़ता है, आजीविका सुरक्षा के लिए स्थानीय भोजन, ये भी सही है। हम कैसे बढ़ते हैं, कम प्रोत्साहन और कम विषाक्त, ये भी सही है। क्या हम खाते हैं, कम संसाधित और अधिक विविध और स्थानीय। तो सही कोड यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे उत्तर देख लीजिए, यहाँ पे सभी सही है।
नेक्स्ट है आपका मिल्पा और लडांग किसके लिए आ, किस आ, किसके लिए अलग अलग नाम है? तो ध्यान रखिएगा इसका सही जवाब होगा आपका स्थानांतरित खेती, यानी कि जिसको झूम कल्टीवेशन भी बोलते हैं। नेक्स्ट है अरेबिका, रोबस्टा और लाइबेरिका किसी किस्म है? तो नाम से ही पता चला होगा आपको, ये कॉफ़ी की किस्म है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है दी गई विशेषताओं के आधार पर मिट्टी के प्रकार की पहचान करें। वे चूना, लोहा, मैग्नेशिया और एल्युमिना से समृद्ध है। वे आमतौर पर मिट्टी के गहरे और अभेद होते हैं। वे मुख्य रूप से महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात में पाए जाते हैं। तो ये हो जाएगा आपका इसका सही जवाब काली मिट्टी। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन सा एक कीटनाशक नहीं है? तो यहाँ पे जो है ट्राइजिनस कीटनाशक नहीं है, बाकी बेगोन, एल्ड्रिन और पैराथियोन ये कीटनाशक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्न में से कौन सा एक सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा आपका सतही सिंचाई। ये एक सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली, बाकी ड्रिप सिंचाई, ड्रिप इरिगेशन, स्प्रिंकलर जो इस तरह से फव्वारा टाइप पानी निकलता था वो, और फ्लो ड्रिप एमीटर, ये तीनों जो है आपका वो है सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली, ध्यान रखिएगा। बाकी ये सतही सिंचाई ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका निम्न से कौन सी व्यावसायिक फसल है, यानी कि कैश क्रॉप है? तो ध्यान रखिएगा ये जो सोयाबीन है, अच्छा है पूछा जा रहा है तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका सोयाबीन। धान, गेहूँ, तुर, तुअर ये व्यावसायिक यानी कैश क्रॉप नहीं है, सोयाबीन जो है आपका वो कैश क्रॉप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है काला सॉरी काला नमक धान उत्तर प्रदेश के किस भाग में उगाया जाता है? इंपॉर्टेंट है ये, काफ़ी करंट में भी रहा था तो ध्यान रखिए इसको। तो इसका सही जवाब होगा आपका पूर्वी उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 750 मिलीमीटर से कम वार्षिक वर्षा वाली फसलें की खेती कहलाती है, तो ये सूखी खेती कहलाती है, ध्यान रखिएगा 750 मिलीमीटर से कम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, निम्न में से कौन सी कृषि विज्ञान की एक शाखा है जो मिट्टी, पानी और फसल प्रबंधन के सिद्धांतों और प्रथाओं से संबंधित शाखा का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा आपका कृषि विज्ञान। नेक्स्ट है आपका कृषि जनगणना प्रत्येक कितने वर्ष के बाद की जाती है? तो ध्यान रखिएगा यह चार साल के बाद की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वह खेती जिसमें किसान अपना और परिवार के अन्य सदस्यों का पेट भरने के लिए पर्याप्त भोजन उगाने पर ध्यान केंद्रित करता है वह कहलाती है, तो उसको कहते हैं निर्वाह कृषि। नेक्स्ट है आपका स्वर्ण क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा यह शहद और बागवानी से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गेहूं की खेती करते हैं? तो यहाँ पे तमिलनाडु हो जाएगा दिए गए ऑप्शन के अनुसार।
नेक्स्ट है, बरानी खेती वाले क्षेत्रों में किस प्रकार के फसल पैटर्न का उपयोग किया जाता है? इसका सही जवाब होगा आपका इंटरक्रॉपिंग। नेक्स्ट है आपका, किसी फसल को काटने की विधि जो जड़ तथा पौधे से निचले भाग को बिना काटे सूक्ष्म फसल देती है वो कहलाती है, तो उसको बोलते हैं रेटूनिंग। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, इसमें बोला जा रहा है आपको निम्नलिखित में से किस फल की खेती के अंतर्गत अधिकतम क्षेत्रफल है? तो ध्यान रखिएगा ये दिए गए ऑप्शन के अनुसार आम हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जूट की खेती निम्नलिखित में से किस नदी के डेल्टा क्षेत्र में केंद्रित है? तो ये गंगा में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, मूंगफली की खेती में किस संस्कृति को प्राथमिकता दी जान, दान, दी जानी चाहिए? तो ये होगा आपका राइजोबियम को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी अस्थायी कृषि पद्धति है? देखिए मिश्रित फसल, फसल चक्र, अंतर फसल और एकीकृत खेती। तो इसमें आपको बताना है, तो यहाँ पे जो है आपका सभी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द डेयरी से संबंधित है? तो पाश्चरीकरण है, एकरूपता है, क्रीम तटस्थता है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका वन टू थ्री सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक व्यावसायिक फसल नहीं है? यहाँ पे अब नहीं बताना है, तो ध्यान रखिएगा आलू जो नहीं है, कपास है, जूट है और गन्ना, ये कैश क्रॉप है, बल्कि आलू कैश क्रॉप नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ध्यान रखिएगा इस तरह के प्रश्न में आप जैसे ही वो आपको दिखे तो ध्यान रखिए है या नहीं है, तो उसको पहले हाईलाइट कर लीजिए ताकि आपका आपको कन्फ्यूजन ना हो और जानता हुआ अभी जानते हुए आंसर को भी आ, मतलब इस तरह में लोग गलत कर देते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा, पहले मार्क कर लीजिएगा क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा तभी आंसर को सिलेक्ट कीजिएगा। कभी कभी हड़बड़ाहट में होता है इजी क्वेश्चन जो हमको पता होता है, लेकिन हम एक्साइटमेंट में उसको गलत करके आ जाते हैं और वो एग्जाम प्रेशर में पता नहीं चलता है। जब आप घर में आके देखिएगा उस क्वेश्चन को तो लगेगा कि अरे इतना इजी क्वेश्चन कैसे गलत हो गया। तो चलिए देख लेते हैं निम्न से कौन सा युग्म से सम्मिलित नहीं है। तो यहाँ पे देखिए गोल क्रांति आलू, ये आलू से नहीं है, किससे है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, बताइए। लाल क्रांति टमाटर सही है, गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन और श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन। तो गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है आप बताइए। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन भारत के उत्तरी राज्यों में रबी की फसल है? तो ध्यान रखिएगा ये जौ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किसे गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब होगा आपका जूट को। नेक्स्ट है, मृदा दरिद्रता शब्द निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसका सही जवाब होगा आपका मृदा में पौधे के पोषक तत्वों की अत्यधिक कमी हो रही है। नेक्स्ट है, अंतर फसल क्या है? आपको बताना अंतर फसल क्या है, तो इसका सही जवाब होगा यह निश्चित पंक्ति पैटर्न में दो या दो से अधिक फसलों की वृद्धि कर रहा है, उसको बोलते हैं अंतर फसल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में जूट की खेती महत्वपूर्ण रूप से नहीं की जाती है? तो इसका सही जवाब होगा आपका आंध्र प्रदेश। यानी कि देखिए असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा, ये तीनों जगह किया जाता है। ये सब डेल्टा रीजन वाला है, इसलिए यहाँ पे जूट की खेती की जाती है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका आनुवंशिक उद्योग में शामिल है, तो कृषि हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, प्रमाणित बीज की बोरियों पर प्रयुक्त टैग का रंग है, इसका सही जवाब होगा आपका नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीली सिरा मोजेक किसकी बीमारी है? तो इसका सही जवाब होगा आपका ओकरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सी एस फिफ्टी टू और सी एस फिफ्टी फोर लवण सहिष्णु किसमें है? तो किसकी है? तो यह भारतीय सरसों की है, ध्यान रखिएगा सी एस फिफ्टी टू और C S fifty four. Next है आपका चुकंदर के में हृदय सड़न रोग किसकी कमी से होता है? तो इसका सही जवाब होगा आपका बोरोन। नेक्स्ट है आपका हल्दी में पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? ये हो जाएगा आपका करक्यूमिन के। आ, हल्दी में पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो ये होगा करक्यूमिन के उपस्थिति के कारण। नेक्स्ट हो जाएगा आपका मैदानी उपजाऊ कृषि क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किस एक बसावट पर, पैटर्न के विकसित होने की संभावना है? तो इसका सही जवाब होगा आपका रैखिक। नेक्स्ट है विश्व में, में निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो ध्यान रखिएगा ये चाइना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी फोर नंबर, अंतर फसल क्या है? इससे पहले भी हम लोग देख चुके हैं ये क्वेश्चन। या निश्चित पंक्ति पैटर्न में दो या दो से अधिक फसलों की वृद्धि कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी, फोर्टी फाइव, कौशल किस फसल की उन्नत प्रजाति है? तो ध्यान रखिएगा इसका सही जवाब होगा आपका मूंगफली। नेक्स्ट है सुपर स्टार प्रजाति है, किसकी प्रजाति है? तो ये गुलाब की है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ तक हम लोग 46 तक कर चुके थे, 47 देखते हैं। शीर्ष के, शीर्ष केसर उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये आप लोगों को पता होगा जम्मू कश्मीर है। नेक्स्ट है आपका कुफरी। कुफरी जो है किस फसल की किस्में हैं? तो इसका सही जवाब होगा आपका आलू। ध्यान रखिएगा, कुफरी जो है आलू का किस्म है। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक रबड़ उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये आ, राष्ट्र कौन सा है पूछा जा रहा है, राज्य नहीं, तो ये हो जाएगा आपका थाईलैंड। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, चाय का जन्म स्थान कहाँ है? तो इसका जन्म स्थान चीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आयरन की सर्वाधिक सर्वाधिक मात्रा किस फसल में पाई जाती है? तो ये हो जाएगा आपका सेब में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, थायमिन की सर्वाधिक मात्रा किस फसल में पाई जाती है? तो ये पाया जाता है काजू में, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका सर्वाधिक कार्बोहाइड्रेट्स किस खाद्यान्न में पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका मक्का में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2020 में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दाल की उपलब्धता कितनी थी? तो ये था आपका 47.9 ग्राम प्रतिदिन। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? तो ध्यान रखिएगा ये दसवीं पंचवर्षीय योजना में किया गया था। क्या? तो राष्ट्रीय हॉर्टिकल्चर मिशन। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 56, इसमें पूछा जा रहा है एनआईएपी यानी कि national agricultural innovation project ISCR द्वारा किस वर्ष शुरू किया गया? तो ये किया गया आपका 2006 में। नेक्स्ट आपका किस पंचवर्षीय योजना में कृषि का विकास लक्ष्य से अधिक हुआ था? कृषि जो है, कृषि क्षेत्र का विकास जो लक्ष्य था उससे अधिक हुआ था, तो ये हुआ था आपका पहली पंचवर्षीय योजना में। नेक्स्ट है आपका सुगंधमती किस की किस्में हैं? तो ये जो है आपका चावल की किस्में है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है आपका भारत में सिंचित क्षेत्र के, के सबसे अधिक भाग पर खेती होती है, क्या होती है? तो वो होता है गेहूं। करता हूं आपका ये एक छोटा सा सेशन आपको पसंद आया होगा। आप अगर इस तरह के टॉपिक पे और वीडियो जो मिसलेनियस टॉपिक है, आप इस तरह के टॉपिक पे आपको और वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताइए कौन से टॉपिक पे चाहिए इस तरह के छोटे छोटे वीडियो, ताकि आपका एक भी सेक्शन से एक भी टॉपिक ना छूटे और आप पूर्ण रूप से हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर होकर जाएँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न वहाँ पर सॉल्व करके आएंगे। कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, आप कहीं से भी कोताही मत बरतिए, जितना ज़्यादा रिवीजन कीजिएगा उतना अच्छा होगा। इस चैनल पे ऑलरेडी पहले से बहुत कुछ उपलब्ध करा दिया गया है और मैं कोशिश करूंगा कि एग्जाम से पहले बहुत कुछ और उपलब्ध करा दूं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कीजिए। तो चलिए इसी के साथ इसको एंड करते हैं। आप बने रहिए चैनल पे, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करते रहिए। चलिए आप सभी को ऑल the best रहेगा।